नमस्कार, D Live News के खास सेगमेंट TEA TALK में आपका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। न्यूज़ रूम में किस तरह से खबरें बनती हैं, कैसे टेलीविजन स्क्रीन तक सबसे पहले ब्रेकिंग न्यूज़ की जाती है और कैसे को हर खबर पर एक फॉलोअप टीम तैयार होती है और एडिटोरियल की पूरी की पूरी टीम 24 घंटे सातों दिन मेहनत करती है ताकि आप तक यानी कि दर्शकों तक सीधे और सच और सटीक तरीके से खबरें सबसे पहले प्राथमिकता के साथ पहुंचाई जा सके। आज फिर चलते हैं न्यूज़ रूम में और जानने की कोशिश करते हैं कि आज की आखिर सुर्खियां कौन-कौन सी हैं और वो कौन सी खबरें हैं जिन्हें जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। आइए चलते हैं न्यूज़ रूम का रुख करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं एडिटोरियल टीम से कि आज खबरों में क्या है खास। सबसे पहले बात करें मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी। जी हाँ, यूं तो कांग्रेस यानी कि विपक्षी दल हाशिए पर जरूर है सूबे की सियासत में, लेकिन फिर भी कहते हैं ना कि जो एक तरह से राजनीति में तासीर कही जाती है कि बार-बार चेहरों में बदलाव की कवायद की जाती है, नेतृत्व परिवर्तन की बात की जाती है। ऐसे में कांग्रेस ने नई पीसीसी का ऐलान जरूर कर दिया है। ये उपचुनाव के लिहाज से कितना राजनीतिक तौर पर कांग्रेस के लिए नफा नुकसान लेकर आई है सूची, जरा ये जानने की कोशिश करते हैं D Live News के कोऑर्डिनेटर पीयूष पारे से। पीयूष, क्या लगता है पीसीसी की नई सूची जारी हो गई है, तमाम एक जंबो कार्यकारिणी का ऐलान यहाँ पर किया गया है, तमाम जो नाम है, लगता है कि कांग्रेस पार्टी को हाशिए से एक बार फिर मैदान में वापस ला पाएंगे?
आ, बिल्कुल महेंद्र जी, वाकई में सबसे बड़ी खबर है कि प्रदेश कांग्रेस कमेटी का जो लंबे समय से जो है वो कवायदें चल रही थी, नई टीम का ऐलान करना था, ऐसे में इन तमाम जो है वो अटकलों पर आज विराम लग गया है और जो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता है जनार्दन द्विवेदी, उन्होंने इस सूची का जो ऐलान कर दिया है। एक सौ तिरानवे जो है वो पदाधिकारियों की नियुक्ति की गई है। इसमें हम लोग अलग करीबी से इसको और देखें इस पूरी सूची को, तो इसमें इस पूरी कमेटी में अट्ठारह उपाध्यक्षों का की जो है नियुक्ति की गई है, चालीस महासचिव बनाए गए हैं और बयासी सचिवों को जो है वो यहाँ पर जिम्मेदारी सौंपी गई है। इस पूरी जो है वो अगर कांग्रेस की नई कमेटी और नई टीम की हम लोग बात करें तो तकरीबन डेढ़ साल से प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अरुण यादव को जिम्मेदारी मिली थी प्रदेश की। उसके बाद में लंबे समय बाद जो है वो प्रदेश में इस तरह की जो है वो कमेटी का ऐलान किया गया है। वहीं अगर हम लोग इसे राजनीतिक तरीके से देखा जाए तो इस कार्यकारिणी में दिग्विजय सिंह, ज्योतिरादित्य सिंधिया और कमलनाथ गुट से जो जुड़े हुए नेता हैं उनको कहीं ना कहीं तवज्जो कम मिली है, बनिस्पत जो अरुण यादव से के जो करीबी हैं उनको जहां यहाँ पर जो है वो इस कमेटी में जो है वो ज़्यादा तौर पर जो है वो जिम्मेदारी मिली है। वहीं अगर हम लोग हम लोग Indore की बात करें तो चौबीस ऐसे चेहरे हैं जो इस कमेटी में शामिल हुए हैं और उन्हें कमेटी ने जो है वो बड़ी जिम्मेदारियों पर जो है नियुक्त किया है। दूसरी ओर अगर जिस तरह से कांग्रेस के हम लोग हाशिए की बात करें, लगातार कांग्रेस को चुनावी हार का सामना करना पड़ रहा है, चाहे नगरीय निकाय चुनाव हो या फिर दूसरे जो चुनाव हो। ऐसे में अब नई का जो है वो कमेटी के ऐलान होने के बाद अब उम्मीदें जताई जा रही है कि कांग्रेस अब नए सिरे से कहीं ना कहीं मंथन शुरू करेगी और इन नए चेहरे और नई कमेटी के साथ चुनाव में जो है वो कमबैक करने की पूरी तरह से कोशिश की जाएगी।
बिल्कुल, मतलब प्रदेश कार्यकारिणी ने जरूर यहाँ पर जंबो कार्यकारिणी का ऐलान कर दिया है। नई सूची पीसीसी की जारी हुई है, उनमें 24 नेता ऐसे हैं जो कि Indore से सीधे तौर पर आते हैं। बहरहाल देखना होगा कि ये नई सूची में जो तमाम नए चेहरे, जो नए नेतृत्व को यहाँ पर मौका मिला है, वो क्या कमाल कर पाता है आखिर कांग्रेस पार्टी के लिए। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं न्यूज रूम में। हमारे हिंदुस्तान देश को यूं तो उत्सवों का देश माना जाता है, हमारा भारत वो देश है जहाँ पर हर उत्सव को बड़े ही उल्लास के साथ, उमंग के साथ मनाया जाता है। और इस साल दो ऐसे संयोग ऐसे बने हैं कि दो महत्वपूर्ण ऐसे पर्व एक साथ एक दिन आए हैं। जी हाँ, एक तरफ जहां बात करें गुरुजनों के सम्मान के प्रतीक स्वरूप डॉक्टर राधाकृष्णन की जयंती यानी कि शिक्षक दिवस, तो वहीं दूसरी तरफ कृष्ण जन्माष्टमी। जी हाँ, ये बेहतरीन संयोग बना है। इस उत्सवी माहौल में हमारे देश में किस तरह की तैयारियां हैं और मध्य प्रदेश में कौन-कौन से बड़े आयोजन परंपरागत रूप से होते हैं, जानने की कोशिश करते हैं D Live News के सब एडिटर मनोज वाणी जी से। मनोज जी, क्या लगता है किस तरह से ये संयोग आया है जन्माष्टमी और शिक्षक दिवस, क्या माना जाए दोनों खास पर्व पर मायने?
जी, जैसा कि आपने बताया कि शनिवार को दो महत्वपूर्ण दिन आ रहे हैं, शिक्षक दिवस भी है और साथ ही कृष्ण जन्माष्टमी भी है। तो शिक्षक दिवस की यदि बात करें तो शिक्षक दिवस पर काफ़ी तैयारियां स्कूल कॉलेजों में पहले से देखी गई है। हालांकि कल छुट्टी का दिन है, तो आज भी कई कार्यक्रम हुए और कल भी कई कार्यक्रम हुए थे। शिक्षक दिवस पर शिक्षकों को सम्मान देने के लिए छात्र छात्राओं में भी खासा उत्साह देखा गया और कई कार्यक्रम हुए, उन शिक्षकों को उपहार दिया, उनके प्रति सम्मान प्रकट करने के लिए कई आयोजन हुए। इसी तरह से कल जन्माष्टमी पर्व है, उसको लेकर खासी तैयारियां मंदिरों में देखी गई। मंदिरों में खासा उल्लास का माहौल कल देखा जाएगा। रात 12 बजे कृष्ण जन्म पर जो आरती होगी उसके पहले ही मटकी फोड़ प्रतियोगिताएं वगैरह देखी के आयोजन होंगे और गोविंदा अलारे की गूंज कल सुनाई दे सकती है।
बिल्कुल, बड़े पैमाने पर मटकी फोड़ प्रतियोगिता का आयोजन न केवल होगा बल्कि गोविंदा आलारे, जी हाँ, ये वो पर्व है जो हमारे जीवन में जोश, उमंग, उल्लास और ऊर्जा का संचार करता है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। शिक्षक दिवस से एक दिन पहले, जी हाँ, देश में प्रधानमंत्री मोदी सर की क्लास भी लगी और हमारे महामहिम राष्ट्रपति डॉक्टर प्रणब मुखर्जी की भी क्लास लगी। जी हाँ, इस क्लास में दोनों ही महानुभावों ने क्या-क्या पाठ पढ़ाए, जरा ये जानने की कोशिश करते हैं D Live News के टेक्निकल हेड देवी दयाल राय से। देवी जी, क्या मानते हैं जिस तरह से एक तरफ प्रधानमंत्री की क्लास लगी, मोदी जी यूं तो लगातार अपने भाषण में बहुत सारे सबक, बहुत सारे पाठ पढ़ाते हैं, आज प्रधानमंत्री की क्लास में क्या कुछ खास रहा और राष्ट्रपति जी की क्लास में क्या कुछ खास रहा?
जी देखिए महेंद्र जी, ऐसा है कि कबीर का एक दोहा है, बड़ा ही प्रसिद्ध दोहा है।
जी जी
कबीर कहते हैं कि गुरु कुम्हार शिष्य कुंभ है, गढ़ी गढ़ी काढ़े खोट, अंतर हाथ सहार दे, बाहर मारे चोट।
जी जी
इसी दोहे को आज पीएम नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री जो हैं नरेंद्र मोदी और देश के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, दोनों ने चरितार्थ किया।
जी बिल्कुल
एक तरफ राष्ट्रपति की बात करें तो उन्होंने बच्चों से भारत देश के राजनीतिक इतिहास की बात की, उस पर बच्चों को शिक्षा दी।
जी
वहीं मोदी जी ने डिजिटल इंडिया से लेकर के और माँ बाप, माँ सबसे पहले गुरु होती है, इस बारे में भी बच्चों को बताया। मोदी ने ख़ास तौर पर कहा कि गुरु और शिष्य का जो रिश्ता होता है वो बड़ा ही एक अनमोल रिश्ता होता है। घर में माँ के बाद बाहर जब बच्चा निकलता है तो वो सबसे ज़्यादा वक्त जो है वो गुरु के साथ ही बिताता है। पहली गुरु माँ है जो कि बच्चे के स्वभाव को का निर्माता बनती है और दूसरा जो गुरु है वो स्कूल में, कॉलेज में गुरु है जो कि बच्चे का पूरा भविष्य का निर्माता बनता है। इसी तारतम्य में बातें आगे बढ़ी। बच्चों ने भी मोदी जी से काफ़ी रोचक सवाल किए, जैसे कि डिजिटल इंडिया पे कुछ बातें हुई और मोदी जी इतना अच्छा कैसे बोल लेते हैं, ऐसे प्रश्न भी प्रधानमंत्री को दागे बच्चों ने। और इसके आगे की जानकारियाँ तो आप देखेंगे ही, हमारे Dlive पे बहुत जल्दी ये खबरें आ रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मतलब कहीं ना कहीं मोदी जी की क्लास में वही बहुत सारे ऐसे सबक थे और ख़ास तौर पर हमारे भारत देश को डिजिटल इंडिया की जो एक सौगात, जो एक बड़ी परिकल्पना यहाँ पर तैयार की है केंद्र सरकार ने, उसे साकार रूप देने के लिए वो भविष्य के निर्माताओं के साथ मुखातिब होते नजर आए। चलिए आगे बढ़ते हैं और एडिटोरियल रूम में कौन-कौन सी खबरें ब्रेकिंग के बाद अब सीधे स्टोरी के तौर पर टेलीविजन स्क्रीन पर आने वाली है उस पर बात करते हैं। एक कहावत है, स्वस्थ शरीर निरोगी काया। जी हाँ, हमारे स्वास्थ्य से जुड़ी तमाम खबरें जो हैं उन्हें जानना भी दर्शकों के लिए बेहद ज़रूरी है। और एक चिंता की खबर है यहाँ पर मध्य प्रदेश के तमाम दर्शकों के लिए, मध्य प्रदेश वासियों के लिए। Indore में जापानी बुखार ने दस्तक दी है और एक मरीज में गहन जांच के बाद जो है इसकी पुष्टि हुई है। क्या क्या है पूरा मामला और किस तरह से जो है ये मरीज इसकी चपेट में आई, इस पर बात करते हैं D Live News के रिपोर्टर विजय गुंजाल से। विजय, आखिर क्या है ये जापानी बुखार के सामने आने का पूरा मामला और इससे बचने के क्या कुछ हैं खास उपाय?
देखिए महेंद्र जी, मैं आपको बताना चाहूँगा कि यूपी और बिहार में सैकड़ों लोगों की जान लेने के बाद अब ये बुखार, जापानी बुखार ने मध्य प्रदेश में अपनी दस्तक दे दी है। Indore के पास में जो महू है वहाँ पर एक लड़की है सात वर्षीय खुशबू रावत, उसमें ये लक्षण पाए गए हैं और इसके जांच के लिए इसके जो ब्लड सैंपल है स्वास्थ्य विभाग ने इसे पुणे के वायरोलॉजी लैब में भेजा था, जहां पर इसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसको पॉजिटिव रिपोर्ट आने के बाद स्वास्थ्य महकमे में कहीं ना कहीं खलबली मच गई है इस बीमारी को लेकर। और इस बालिका का जो इलाज है Indore के MY hospital में चल रहा है, जहां पर स्वास्थ्य विभाग सतत इस लड़की पर निगरा, निगरानी निगरानी रख रही है और उनका ये मानना है कि ये जो जापानी बुखार है, इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग गंभीर हो चुका है और जहाँ महू में जहाँ पे ये लक्षण पाए गए थे वहाँ के आसपास के सभी लोगों के ब्लड सैंपल भी ले लिए गए हैं और कहीं भी इस प्रकार का कोई मामला अभी सामने नहीं आया है। लेकिन इस बालिका में जो ब्लड सैंपल पॉजिटिव आया है उसको लेकर अब स्वास्थ्य विभाग अपने ओर से और कोशिश कर रहा है कि जल्दी लड़की स्वस्थ हो जाए।
बिल्कुल, एक और बड़ी खबर है जो यहाँ पर दर्शकों को जानना बेहद जरूरी है। आज इनकम टैक्स विभाग ने, जी हाँ, आयकर विभाग ने मिनी मुंबई कहे जाने वाले Indore में कई बड़ी फर्मों पर यहाँ पर जाँच अभियान चलाया और इसी दौरान, उनकी इसी जाँच पड़ताल के दौरान भारतीय सिक्के बनाने वाली एक बड़ी कंपनी पर दबिश दी है। जी हाँ, क्या है पूरा मामला, किस तरह से इनकम टैक्स की नज़र में आई ये कंपनी, ये फर्म, इसके बारे में जानते हैं और जानते हैं कि कार्रवाई में आखिर क्या कुछ निकल कर आया है। D Live News के रिपोर्टर राहुल तिवारी से बात करते हैं। राहुल जी, आप लगातार ये स्टोरी फाइल कर रहे हैं, एक्सक्लूसिव जो डाटा D Live News के पास मौजूद है, एडिटोरियल टीम के पास, किस तरह से ये पूरा मामला है और किस तरह से छापामार कार्रवाई को इनकम टैक्स विभाग ने अंजाम दिया?
बिल्कुल महेंद्र जी, बताना चाहूँगा, मित्तल अप्लायंसेज एक कंपनी है जो भारत सरकार के लिए पाँच रुपए और दस रुपए के सिक्के बनाने का काम करती है। आमतौर पर यह कहा जाता है कि कई निजी कंपनियाँ सरकार को जब इस तरह से धोखा देती है तो वहाँ पर सरकार की कार्रवाई होती है, लेकिन जब सरकार के लिए काम करने वाली ही एक कंपनी सरकार को चूना लगाए तो निश्चित रूप से यह एक बड़ा मामला सामने आता है। मित्तल अप्लायंसेज के करीब बारह दफ्तर हैं भारत में, जिसमें Indore और मुंबई भी शामिल हैं। सभी कार्यालयों पर आज आयकर विभाग की टीम ने कार्रवाई की है। मध्य प्रदेश में ग्वालियर, भोपाल और Indore के अफसर इस कार्रवाई में जुटे हुए थे और लगभग सुबह छह बजे से शुरू हुई यह कार्रवाई दोपहर बाद तक भी जारी रही। कई खातों के बारे में कंपनी के अधिकारियों से पूछताछ की गई। आयकर विभाग के जो अधिकारी थे उन्होंने दस्तावेज भी खंगाले और कुल मिलाकर जो शिकायतें मिल रही थी, आपको बताना चाहूँगा कि तीन महीने पहले भी कंपनी के ऊपर आयकर विभाग ने एक बार कार्रवाई की थी पहले, लेकिन बावजूद इसके बार-बार शिकायतें आ रही थी और उसका नतीजा रहा कि आज फिर आयकर विभाग को कार्रवाई को अंजाम देना पड़ा। तो मित्तल अप्लायंसेज द्वारा लगातार की जा रही अनियमितताएँ इसमें निकलकर सामने आई है। अभी तक अधिकारियों ने हालाँकि इस चीज़ का खुलासा नहीं किया है कि कितने रुपए के कर की चोरी की गई है या जो कर है वह कितनी करोड़ रुपए में भी हो सकता है, लाख रुपए में भी हो सकता है, लेकिन एक बड़ी कार्रवाई रही और कुल मिलाकर इसमें सामने आया कि जिस तरह से सरकार के लिए काम करने वाली कंपनियाँ या कई सारी निजी कंपनियाँ लगातार सरकार को धोखा देती है, आयकर विभाग को जानकारियाँ उनसे छुपाती है, तो यह जानकारियाँ आप साझा होंगी और साथ ही साथ इस तरह के दूसरे फर्म्स भी हैं जो लगातार सरकार को चूना लगाते हैं या फिर आयकर विभाग में कर जमा करने में कोताही बरतते हैं, उनके खिलाफ अब शिकंजा कसता नजर आ रहा है।
बिल्कुल, मतलब कारण साफ है कि यहाँ पर Indore के मित्तल अप्लायंसेस को इनकम टैक्स विभाग को ठेंगा दिखाना भारी पड़ गया और भारतीय सिक्के बनाने जैसी बड़ी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होने के बावजूद भी इनकम टैक्स विभाग ने उन पर शिकंजा कस दिया। बहरहाल देखना होगा कि कितने करोड़ की ये टैक्स चोरी निकलकर सामने आती है और किस तरह से जो तमाम दस्तावेज खंगाले गए हैं उनमें कौन-कौन से ऐसे तथ्य हैं जो कि चौंकाने वाले साबित हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और न्यूज रूम में जरा जानने की कोशिश करते हैं, जब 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 जो है केंद्र की मोदी सरकार ने तमाम राज्यों को स्मार्ट स्टेट बनाने की कोशिशें की हैं, तो ऐसे में मध्य प्रदेश की झोली में क्या कुछ निकल कर आया है? मध्य प्रदेश के अगर सात बड़े शहरों की बात करें तो उन्हें कैसे स्मार्ट सिटी में तब्दील किया जाएगा और किस तरह से स्मार्ट सिटी की पूरी की पूरी परिकल्पना कागजों से उतरकर जमीन पर आएगी, इस पूरे मामले में क्या कुछ कहा केंद्र की मोदी सरकार ने तमाम जिम्मेदार अफसरान से और किस तरह से महापौर को भी यहाँ पर महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी गई है, इसके बारे में बात करते हैं D Live News के डेस्क प्रभारी हेमंत से। हेमंत, क्या लगता है किस तरह से क्या मध्य प्रदेश को स्मार्ट राज्य बनाने की जो कवायद है, क्या एमपी स्मार्ट स्टेट में तब्दील हो पाएगा?
जी, स्मार्ट सिटी के लिए मतलब 98 शहर चूज़ किए गए थे, जो सूची तैयार की गई थी। उस सूची के तहत एमपी के भी सात शहरों को लिया गया है, जिसमें भोपाल, Indore, ग्वालियर, जबलपुर, सतना, सागर और उज्जैन जैसे शहर शामिल हैं। और इन सभी को लेकर अब इनको मूलतः रूप देना है, जल्द से जल्द स्मार्ट सिटी की ओर हमें अग्रसर होना है। इसलिए शहरी विकास मंत्रालय ने एक बैठक रखी थी, जिसमें कलेक्टर, कमिश्नर और सभी जगह के महापौरों को बुलाया गया था। चालीस शहरों के महापौर इस बैठक में शामिल हुए थे, जिन्हें यहाँ पर बार्सिलोना के बारे में बताया गया, जिसने स्मार्ट सिटी की मतलब शुरुआत की थी। यहाँ पर न्यूयॉर्क सिटी के बारे में भी बताया गया कि वहाँ पर मतलब कैसी व्यवस्था है, सड़कें कैसी है, बिजली कैसी है और वहाँ का स्ट्रक्चर कैसा है। इसके साथ ही हम बात कर रहे हैं यदि एमपी की या फिर Indore की, तो यहाँ पर वैसी व्यवस्थाएँ नहीं है। अभी हमें स्मार्ट सिटी के लिए बहुत आ, बहुत कुछ करना होगा, बहुत कुछ सोचना होगा। इसी के तहत वहाँ पर जानकारी दी गई कि आप आपके शहर को किस तरीके से सुरक्षित कर सकते हैं, किस तरह से स्मार्ट बना सकते हैं। इसके तहत सीवेज सीवेज की जो लाइन है उसको लिए लिए निर्देश दिए गए हैं कि आप सबसे पहले जो वो पानी पानी की सुविधा है, इसके साथ में जो बिजली की सुविधा है, पहले इसे इसे मतलब आप बेहतर बनाएं, फिर उसके बाद में हम इस स्मार्ट सिटी की ओर अग्रसर हो गए। तो स्मार्ट सिटी के लिए पहले जो मूलभूत सुविधाएं हैं उसको मतलब हमें कन, पूरा करना होगा, फिर उसके बाद में हम स्मार्ट सिटी की ओर अग्रसर होंगे। इसके लिए हम Indore में अभी कुछ दिनों बाद पैंसठ बसें शुरू होने वाली है। इन पैंसठ बसों से यातायात को सुगम बनाने की व्यवस्था की जाएगी। छोटी-छोटी बसें रहेंगी जो मतलब हर क्षेत्रों में पहुंच सकेगी, जिससे यातायात की व्यवस्था थोड़ी सुधर सकेगी। और साथ ही मतलब जो गंदे पानी की समस्या है, इसकी समस्या है, ये छोटी-छोटी जो मूलभूत सुविधाएं, क्योंकि जब स्मार्ट सिटी की बात की जाती है तो सभी के दिमाग में आता है कि स्मार्ट सिटी मतलब बहुत ज़्यादा मतलब एक विकासशील शहर, बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें, ऊंची-ऊंची इमारतें, लेकिन ऐसा कुछ होने से पहले हमें जो मूलभूत सुविधाएं हैं, जो ज़मीन से जुड़ी जो समस्याएं हैं, उन्हें दूर करना होगा। उसके बाद में ही हम आगे बढ़ पाएंगे, जिसे लेकर शहरी विकास मंत्रालय ने सभी महापौरों, कमिश्नरों, कलेक्टर को दिशा निर्देश दिए हैं और उन्हें सारी जानकारी दी है।
बिल्कुल, चलिए यहाँ पर एक और यहाँ पर हैरान कर देने वाला एक तथ्य है, जिसे मुझे लगता है कि शायद शहरी विकास मंत्रालय को भी जाना बेहद ज़रूरी है कि मध्य प्रदेश देश का वो राज्य है, मध्य प्रदेश देश का वो स्टेट है जहाँ पर लगातार जो शहर, बड़े शहर हैं प्रदेश के, वहाँ पर सड़कें बरसात के दौरान स्विमिंग पूल के रूप में तब्दील हो जाती हैं और जल जमाव की समस्या इस कदर दिखाई पड़ती है कि उसका कोई सानी नहीं। बहरहाल ये तमाम अवरोधों से कैसे पार पाकर के जो केंद्र सरकार इस बड़ी महत्वाकांक्षी योजना को क्रियान्वित कर पाती है, ये एक ज़रूर पहेली है। और साथ ही साथ इस परिकल्पना का यदि कुछ अंश भी क्रियान्वित हो जाता है तो इतना ज़रूर है कि तमाम शहरों को विकास की समूल परिभाषा ज़रूर जानने का मौका मिल जाएगा। बहरहाल ये था न्यूज़ रूम का खबरों का सूरत हाल, किस तरह से तमाम खबरें लगातार टेलीविजन स्क्रीन से अपने दर्शकों तक पहुंचती है और D Live News की एडिटोरियल टीम 24 घंटे तीन सौ पैंसठ दिन सतत रूप से सच तरीके से, सटीक तरीके से खबरें अपने दर्शकों तक पहुंचाने के लिए कटिबद्ध है, ये बताना हमारा मकसद था। साथ ही साथ आपको जागरूक बनाना और उन तमाम खबरों से आपको वाकिफ कराना ही हमारा उद्देश्य था, ताकि TEA TALK में चलते चलते आप भी न्यूज़ रूम में कड़ी मेहनत का एक सूरत हाल देख सकें। फिलहाल इजाजत दीजिए कैमरा पर्सन शैलेंद्र गुर्जर के साथ। नमस्कार।